हाय बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। एंड मैं हूं राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल जिसका नाम है JR Juniors. तो कैसे हो, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो? कमेंट करके बता सकते हो। देखो, आप लोग के लिए फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए हमने JR Juniors लॉन्च किया है और कई सारे और चैनल्स है हमारे पास, jrtutorials है, जे आर टॉक्स है, वो तो आप चलो ठीक है, लेकिन आप लोग के लिए ना फिफ्थ के लिए, फोर्थ के लिए, थर्ड के लिए, सेकंड फर्स्ट के लिए वीडियोस कंटिन्यूस आएंगे। फोर्थ का भी हमने स्टार्ट कर दिया, वैसे थर्ड का भी आ जाएगा, सेकंड का भी आ जाएगा। थोड़ा सा पेशेंस रखो, थोड़ा सा इंतजार और सब चीज के लिए आएगा। तो आज पांचवी का जो मैथ्स हमारा चल रहा था, आपको याद है हमने एक चैप्टर की शुरुआत की थी जिसका नाम है मल्टीपल एंड फैक्टर्स। आपका आज जो आठवां चैप्टर्स है ना पार्ट टू में मैथ्स का सेकंड पार्ट में, तो जो आपका मल्टीपल एंड फैक्टर्स है इसका आखिरी लेक्चर है आज, मतलब आज आखिरी वीडियो है, ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा और आज प्रॉब्लम सेट नंबर 35 सॉल्व कराएंगे, ठीक है। तो लेक्चर नंबर 4 है, देख लेना अच्छी तरीके से, अपने दोस्तों को सभी को शेयर कर देना और नीचे आपको एक लाइक बटन दिख रहा होगा, उस लाइक बटन को प्रेस कर देना अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे को प्राइम नंबर्स के बारे में। तो आज हमें पढ़ना है को प्राइम नंबर्स होता क्या है, समझो इसको ध्यान से। देखो, को प्राइम नंबर्स की अगर मैं बात करूं, को प्राइम नंबर्स ऐसे नंबर्स होते हैं, are numbers only have only have one as common factor. क्या बोल रहा हूं मैं कि अगर कोई ऐसे दो नंबर है, तीन नंबर है, चार नंबर है, उसके अगर हम फैक्टर्स निकाले और सिर्फ वन आएगा उस दोनों के बीच में या तीनों के बीच में या चारों के बीच में कॉमन फैक्टर, तो उनको हम लोग बोलेंगे को प्राइम नंबर। क्या कहेंगे? को प्राइम नंबर। कैसे? एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है हमारे पास, कोई एक नंबर है टेन और दूसरा नंबर है ट्वेंटी वन। तो ये टेन और ट्वेंटी वन दोनों का सबसे पहले मैं क्या निकालूंगा, ये दोनों का मैं निकालूंगा क्या, आप लोग का फैक्टर। तो टेन का फैक्टर कितना होता है मुझे बताओ, टेन किसके किसके टेबल में आता है? फैक्टर मतलब क्या होता है? फैक्टर मतलब जो वो जो नंबर दिया हुआ है वो किसके किसके टेबल में आता है। तो टेन वन के टेबल में आता है, टू के टेबल में आता है, फिर फाइव के टेबल में आता है और खुद के टेबल में टेन के टेबल में आता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर ट्वेंटी वन जो नंबर है वो आप देखोगे तो वन के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है, सेवन के टेबल में आता है और खुद के टेबल में ट्वेंटी वन के टेबल में आता है। तो ये दोनों में कॉमन क्या है, ये दोनों में सेम सेम क्या है, टेन के फैक्टर में और ट्वेंटी वन के फैक्टर में दोनों में सेम सेम क्या है। तो आप देखोगे कि दोनों में सेम सेम है वन और यहां पे भी सेम सेम है वन, दोनों में वन सेम सेम है। तो ये दोनों जो नंबर्स है, यानी कि जो टेन और ट्वेंटी वन जो नंबर्स है, ये क्या है, they are co prime number. ये लोग क्या है, ये को प्राइम नंबर है। तो अगर कोई ऐसे दो नंबर आपको दिए हुए, अगर कोई ऐसे दो नंबर आपको दिए हुए हैं जिनके बीच में जो फैक्टर्स है वो सिर्फ वन कॉमन आए, वन नंबर जो है वो अगर कॉमन आता है, एक नंबर, वन नंबर, दूसरा कोई नहीं, सिर्फ वन अगर कॉमन है, सेम है, तो वो को प्राइम नंबर है, अगर कॉमन नहीं है तो वो को प्राइम नंबर नहीं है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है?
अब एक और नंबर देता हूं मैं, समझ लो कि एक नंबर है मेरे पास 12 और दूसरा है 15, ये दोनों को प्राइम नंबर है कि नहीं है वो चेक करना है। तो कैसे चेक करोगे, तो हम पहले सबसे पहले दोनों का फैक्टर निकालेंगे। 12 का फैक्टर क्या होता है आप देखो, तो 12 का जो फैक्टर होता है वो होता है 1 के टेबल में आता है, 2 के टेबल में, 3 के टेबल में, 4 के टेबल में, 6 के टेबल में और 12 के टेबल में। वैसे 15 का देखोगे तो 1 के टेबल में आता है, 3 के टेबल में आता है, 5 के टेबल में आता है और 12 के टेबल में आता है। करेक्ट है, इतने टेबल्स में आ रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पे कॉमन का क्या क्या है, ये दोनों में सेम सेम क्या है, अगर आप देखोगे तो सेम सेम 1 है और सेम सेम 3 भी है, यानी कि दो नंबर हो गए ना सेम सेम। तो दो नंबर अगर सेम सेम आ रहा है तो ये दोनों जो नंबर है 12 और 15 ये को प्राइम नहीं है, are not co prime number, are not co prime number, याद रखना। करेक्ट है, ये दोनों को प्राइम नंबर नहीं है। तो हमेशा याद रखना कि अगर आपको दो नंबर्स दिए हैं और आपको पूछा है कि ये को प्राइम नंबर है या नहीं है, वो कैसे पता चलेगा, उसके फैक्टर्स निकालोगे। अगर फैक्टर्स में सिर्फ वन नंबर सेम आ रहा है तो वो को प्राइम नंबर है, और अगर कोई दो नंबर, दो से ज्यादा नंबर सेम आ रहे हैं तो वो को प्राइम नंबर्स नहीं है। समझ में आ गया? चलिए अब सीधा जाते हैं हमारे प्रॉब्लम सेट के नंबर्स पे। तो प्रॉब्लम सेट नंबर 35 इस चैप्टर का आखिरी प्रॉब्लम सेट है, फटाफट से सॉल्व करते हैं। चलो सबसे पहले यहां पे अगर आप देखोगे क्या क्वेश्चन पूछा है, determine the co prime numbers are not, मतलब ये जो नंबर दिए हैं आपको 1 2 8 है टोटल, ये इसमें से हमें पूछा है कि क्या ये को प्राइम नंबर्स है या नहीं है। तो सबसे पहले 22 और 24, तो देखोगे 22 की अगर मैं बात करूं किसके किसके टेबल में जाता है, 1 के टेबल में, 2 के टेबल में जाता है, 11 के टेबल में, 22 के टेबल में जाता है। फिर 24 जो है वो 1 के टेबल में, 2 के टेबल में, 3 के टेबल में, 4 के टेबल में, 6 के टेबल में, 8 के टेबल में, 12 के टेबल में और खुद के टेबल में, 24 के टेबल में। तो यार कितने सारे नंबर हो गए। तो आप देखोगे तो ये 1 भी सेम हो गया, ये 2 भी सेम हो गया, तो ये जो नंबर है 22 और 24 जो है are not co prime number, ये लोग को प्राइम नंबर नहीं है, are not co prime number. क्यों? क्योंकि दो से ज्यादा नंबर सेम आ रहे हैं तो को प्राइम नंबर नहीं है। दूसरा क्या है, देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान दो, थोड़ा सा थोड़ा सा ध्यान दो, देखो 14 और 21, तो 14 किसके किसके टेबल में, इसका फैक्टर लिखो, 1 के टेबल में, 2 के टेबल में, 7 के टेबल में और 14 के टेबल में। फिर 21 देखोगे तो 1, फिर 3, फिर 7 और 21। तो ये दोनों में आप सेम सेम देखो क्या क्या सेम सेम आ रहे हैं। तो ये जो है ना 1 तो सेम सेम है ही है, लेकिन यहाँ पे 7 7 भी सेम सेम आ रहा है, तो ये नंबर भी को प्राइम नंबर नहीं है। तो 14 और 21 are not co prime number, ये को प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि दो नंबर सेम सेम आ गए, नॉट को प्राइम नंबर। अगला है 10 और 33, 10 का निकालो सबसे पहले, 10 का क्या आएगा, 1 आएगा, 2 आएगा, 5 आएगा और 10 आएगा, ठीक है। 33 का क्या आएगा, 33 का क्या आएगा, 1 आएगा, 3 आएगा, 11 आएगा और 33 आएगा। तो आप देखो ये दोनों में सेम सेम क्या है, सिर्फ और सिर्फ 1 है, यहाँ पे 1, यहाँ पे भी 1, तो दोनों में सिर्फ 1 ही कॉमन है, तो ये को फैक्टर है हमारे, को प्राइम फैक्टर है, ठीक है। तो 10 comma twenty three are are co prime number, ये क्या है, को प्राइम नंबर है।
समझ में आया? अगला देखो इलेवन और थर्टी, इलेवन का लिखो, इलेवन का क्या आएगा, वन के टेबल में आएगा और इलेवन के टेबल में आएगा। थर्टी किसके किसके टेबल में आता है, वन के टेबल में, टू के टेबल में, थ्री के टेबल में, फाइव के टेबल में, सिक्स के टेबल में, उसके अलावा टेन के टेबल में आएगा, उसके बाद फिफ्टीन के टेबल में आएगा और थर्टी के टेबल में आएगा। तो दोनों में अगर सेम सेम देखेंगे तो सिर्फ वन ही एक ऐसा नंबर है जो दोनों में है, बाकी सब अलग है। तो ये को फैक्टर है, मतलब को प्राइम नंबर है। तो eleven and thirty are are co prime number. समझ में आ रहा है, ये लोग को प्राइम नंबर है। वैसे ही अगला देखो फाइव और सेवन, तो फाइव किसके टेबल में आता है, वन और फाइव के टेबल में ही आएगा। सेवन किसके टेबल में आता है, वन और सेवन के टेबल में, तो दोनों में सेम सेम क्या है, वन और वन। तो देयरफॉर हम लोग क्या बोल सकते हैं, फाइव और सेवन है आर को प्राइम नंबर, ये लोग को प्राइम नंबर है, ये लोग को प्राइम नंबर है। फिफ्टीन और सिक्सटीन की बात करें, फिफ्टीन किसके किसके में आता है, वन के टेबल में आता है, फाइव के टेबल में आता है, थ्री के टेबल में आता है और फिफ्टीन के टेबल में आता है, ठीक है। सिक्सटीन देखो, वन के टेबल में आएगा, टू के टेबल में आएगा, फोर, एट और सिक्सटीन के टेबल में आएगा। तो दोनों में सेम सेम क्या है, सिर्फ वन है, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि fifteen and sixteen are co prime number. क्या है ये, को प्राइम नंबर है। अगला देखो फिफ्टी और फिफ्टी टू, फिफ्टी टू, फिफ्टी किसके किसके टेबल में आएगा, वन में आएगा, टू में आएगा, फिर फाइव में आएगा, फिर टेन में आएगा और, और ट्वेंटी फाइव में आएगा और फिफ्टी में आएगा, इतने में आ जाएगा। वही फिफ्टी टू की मैं बात करूं, फिफ्टी टू किसके किसके में आएगा, वन में आएगा, टू में आएगा, थ्री में आएगा, ठीक है। थ्री में आएगा क्या, नहीं थ्री में नहीं आएगा, थ्री में नहीं आएगा, फोर में आएगा, फोर में, यस फोर में आएगा। उसके बाद, उसके बाद ट्वेंटी नहीं, फोर के बाद थर्टीन के टेबल में आएगा, ठीक है ना, थर्टीन के टेबल में आएगा, थर्टीन फोर फिफ्टी टू होता है, करेक्ट। उसके बाद ट्वेंटी सिक्स के टेबल में आएगा और फिफ्टी टू के टेबल में आएगा। तो दोनों में सेम सेम क्या है, वन भी सेम हो गया, टू भी सेम हो गया। तो यार बहुत सारे नंबर सेम सेम हो रहे हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो फिफ्टी और फिफ्टी टू है are not co prime number, ये को प्राइम नंबर नहीं है, are not co prime number. समझ में आ गया। एंड लास्ट ये जो है ये मैं आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं होमवर्क, तो जरूर से होमवर्क करना और इसका सही जवाब मुझे कमेंट करके बता देना। बताओगे करेक्ट है, समझ में आ गया, क्लियर? तो वीडियो स्टॉप करूं। चलो आज के लिए वीडियो हो गया और इसी के साथ हमारे जो प्रॉब्लम सेट नंबर 35 है ये भी कंप्लीट हो गया और इसी के साथ ये चैप्टर, ठीक है, जो आप पढ़ रहे हो फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स, ये भी कंप्लीट हो गया। और ऐसे कई सारे और वीडियोस हम ला रहे हैं और कई सारे वीडियोस हमारे चैनल पे है, JR Juniors पे है, तो अच्छी तरीके से आप देखो और वीडियोस को देख के पढ़ाई करते रहो। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, आप लोग कॉमेंट्स कर सकते हो, अच्छा अच्छा कॉमेंट करो यार, बहुत अच्छा लगता है, तो फटाफट से कॉमेंट करो। और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है गाइस। तो जल्दी मिलेंगे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.